राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज की हमारी कहानी का नाम है तिरस्कार। विनय, कहाँ थे तुम? मैं कब से तुमको आवाज़ लगा रही हूँ। सोनिका ने लगभग चिल्लाकर विनय को आवाज़ लगाते हुए कहा, जी दीदी, मैं जरा काम से बाहर गया था, बताइए क्या काम है? विनय ने शालीनता के साथ कहा, ये लो सामान की लिस्ट और फटाफट बाजार जाकर सारा सामान ले आओ और दुकानदार से एक एक चीज का हिसाब बहुत कायदे से लिखवा लेना, क्योंकि वापस आकर तुमको मुझे सारे सामान का पूरा पूरा हिसाब देना है, क्योंकि तुम ये भी अच्छी तरह से जानते हो कि मुझको एक भी पैसे का हेर फेर बिल्कुल पसंद नहीं है, इसलिए थोड़ा होशियारी से। सोनिका ये सारी बातें एक ही रो में बोलती चली गई। उसने ये बात भी सोचने की जहमत नहीं उठाई कि वहीं पर विनय की नवविवाहित पत्नी सुमन भी बैठी हुई है। लेकिन विनय को आज पहली बार अपनी बड़ी बहन का इस तरह से हिदायत देना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। आखिर क्या सोचेगी मेरे बारे में कि क्या मैं पैसों का कोई हेर फेर करता हूँ या फिर कोई काम कायदे से नहीं करता। दीदी ये भी नहीं सोचती कि मैं अब कुंवारा नहीं बल्कि शादीशुदा हूँ। इतना सोचते ही विनय की आंखों में आंसू झिलमिलाने लगे, लेकिन विनय ने बड़ी सफाई से अपने उन आंसुओं को धीरे से शर्ट की आस्तीन से फटाफट पोंछ लिया कि कहीं सुमन उसको इस तरह से दुखी ना देख ले, और झट से सामान की लिस्ट और झोला उठाकर बाहर निकल गया। लगभग चौदह पंद्रह साल का रहा होगा विनय, जब एक एक्सीडेंट में उसके मम्मी पापा एक साथ चल बसे और उसके सिर से मम्मी पापा का साया हमेशा हमेशा के लिए उठ गया। बस सरपरस्ती के लिए सिर पर ब्याही बड़ी बहन सोनिका का ही हाथ था। वो सोनिका जो उससे लगभग छः सात साल बड़ी थी और उस समय तक उसके मम्मी पापा ने उसकी शादी कर भी दी थी। और जिस समय विनय के मम्मी पापा ने इस दुनिया से विदाई ली, उस समय तक तो विनय ने सिर्फ हाई स्कूल ही पास किया था और उस उम्र के हिसाब से बहुत ही भोला भाला, ज़्यादा चतुराई चालाकी उसको वैसे भी आती नहीं थी। जैसा जैसा बड़ी बहन उस समय कहती गई, वैसा वैसा विनय चुपचाप करता गया, क्योंकि माँ बाप का साया एक साथ सिर से उठ जाने के कारण विनय बहुत ही ज़्यादा दुखी था। सोनिका ने उसके पुश्तैनी घर को किराए पे लगा दिया और विनय को अपने साथ लेकर अपने शहर चली आई। घर का किराया भी वो अपने ही हाथों में रखने लगी। सोनिका के पति सुधाकर का अपना गले दाल, चावल, गेहूं आदि का व्यापार था। पहले तो कुछ दिनों तक सोनिया ने विनय के साथ बहुत सहानुभूति जताई, लेकिन धीरे धीरे बहला फुसलाकर विनय की पढ़ाई छुड़वा दी। बड़ी मुश्किल से सिर्फ इंटरमीडिएट ही पास करने दिया और उसको अपने पति के साथ व्यापार में ही लगा लिया, क्योंकि व्यापार में सहयोग करने के लिए सुधाकर को एक ईमानदार और मेहनती आदमी की बहुत जरूरत महसूस हो रही थी। तो उन लोगों को भला विनय से ज्यादा ईमानदार और मेहनती कौन मिलता। समय पंख लगाकर बीतने लगा। अब तो उन लोगों को मुफ्त का इतना ईमानदार नौकर ही जैसे मिल गया। घर का राशन पानी लाना, सिलेंडर भरवाना या फिर बच्चों को स्कूल छोड़ने और ले जाना, व्यापार के लिए बैंक दौड़ दौड़ कर जाना, सारे ही काम विनय के जिम्मे आ गए और साथ ही साथ दुकान पर भी पूरी मुस्तैदी के साथ ड्यूटी बड़ी खुशी खुशी करता रहता। लेकिन विनय जब भी घर के रुपए लेकर सामान लेने के लिए बाजार जाता तो सोनिका रुपए पैसों के लेन देन के बारे में हिदायत जरूर दे देती थी कि कहीं विनय कुछ रुपए चुरा ना ले। विनय तो वैसे मस्त मौला, उसको कोई खास फर्क नहीं पड़ता था इन सब बातों से, लेकिन कभी कभी खुद को अपमानित भी महसूस करने लगता था कि बताओ, मैं जी जान से सारा काम करता हूँ, एक पैसा कभी भी इधर उधर नहीं करता, लेकिन दीदी अपनी बातों से मुझको एक बार चेतावनी जरूर दे देती है। उसको घर में रूखा सूखा और बचा खुचा जो भी खाना मिल जाता, चुपचाप बिना कोई शिकायत किए खा लेता और दीदी जीजा जी को अपने भगवान समान मानता कि अगर दीदी जीजा जी हमको आश्रय ना देते तो आखिर हमारा क्या होता, क्योंकि चतुर चालाक तो वो बिल्कुल नहीं था। सुधाकर, मैं सोच रही हूँ ना कि विनय की शादी कर देती हूँ। एक दिन सोनिका ने सुधाकर के आगे प्रस्ताव रखा। सोनिका, पागल हो गई हो तुम क्या? अगर विनय की पत्नी समझदार और तेज तरार आ गई तो वो विनय को तुरंत यहाँ से लेकर फुर हो जाएगी और हम लोग हाथ मलते ही रह जाएंगे। फिर हम लोगों को इतना अच्छा मुफ्त में काम करने वाला नौकर कहाँ से मिलेगा जो सिर्फ दो समय के खाने के बदले में इतना ज्यादा काम कर सके। सुधाकर ने सोनिका को समझाते हुए कहा।
आप भी ना कुछ भी समझते नहीं हैं। मैं विनय की पत्नी बहुत ही गरीब और सीधे साधे परिवार से ले आऊंगी जो ज्यादा बोल भी ना सके। और फिर तुमको तो पता ही है कि घर का काम भी अब हमसे नहीं होता, तो घर के काम उसी से करवाऊंगी। और विनय तो तुम्हारे साथ जुटा ही रहता है, जब इसकी पत्नी आ जाएगी तो झाड़ू पोछा और बर्तन वाली को भी धीरे से हटवा दूंगी, तो उसके भी पैसे बचने लगेंगे सो अलग। सोनिका ने इतने धीमे से फुसफुसाते हुए कहा कि कोई उसकी बात सुन ना ले, क्योंकि ये बात तो वो भी जानती थी कि दीवारों के भी कान होते हैं। खैर, सोनिका ने एक गरीब और सीधे साधे परिवार की सीधी साधी लड़की सुमन को देखकर विनय की शादी कर दी। सुमन को पाकर विनय की तो जैसे खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं था, क्योंकि सुमन उससे बहुत ज्यादा प्यार करती थी। जिस विनय को ठंडा और बचा कुचा खाना मिलता था, अब उसको ताजा और गर्म खाना मिलने लग गया। जहां विनय ठंडी और बासी थर्मस में रखी चाय पीने को मिलता था, वहीं अब उसको गर्मा गर्म ताजी चाय मिलने लगी। जहां वो अक्सर मैले कुचले कपड़े पहने ही नजर आता था, वहीं अब वो साफ सुथरे कपड़े पहने नजर आने लगा। विनय यही सोच सोचकर बहुत खुश होता कि चलो कोई तो मम्मी पापा के जाने के बाद हमको प्यार करने वाला तो आ गया। लेकिन ये सब सोनिका को फूटी आंख ना सुहाता और वो सुमन के ऊपर गुस्सा उठती। सुमन, मेरी एक बात कान खोलकर सुन लो, ऐसा है कि ये बार बार रोटी सेकने और बार बार चाय बनाने में गैस का बहुत खर्चा हो जाता है। एक बार में ही सब बनाकर रख दो, जिसको जब मौका मिलेगा तब वो खा पी लेंगे। हमारे यहाँ हर समय गैस जलाने का रिवाज नहीं है। सोनिका बहुत ज्यादा उस समय चिनकते हुए सुमन से बोली, जब वो विनय को गर्मा गर्म रोटियां खिला रही थी। लेकिन दीदी, कोई बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, अगर मैं ताज़ा खाना और ताज़ी चाय बना के दूंगी तो ये अच्छी तरह से खा पी सकेंगे। सुमन बहुत नम्रता पूर्वक बोली, अभी कल की डोली से उतरी हो और आज हमको ही तीन पांच सिखा रही हो, जैसे हमको कोई समझ ही नहीं है। जितना कहती हूँ मैं तुमसे उतना ही किया करो, ये तो हमारा एहसान मानो जो हम उसको अपने साथ ले आए, वरना उसको कौन रखता, कौन खिलाता पिलाता, पड़ा होता किसी कोने में। सोनिका इतना कहकर अपने कमरे में चली गई। उसने ये भी नहीं सोचा कि वो ये सब अपने सगे छोटे भाई के लिए बोल रही है। सुमन की आंखों में भी नमी सी तैर गई। खैर, उस समय विनय भी एक ही रोटी खाकर उठ गया और खाना तो सुमन के मुंह से भी नहीं चला। इस तरह से तिरस्कृत होते हुए दोनों पति पत्नी रह गए थे। जो बातें विनय पहले बेफिक्र होकर सुन लेता था, अब कहीं ना कहीं वो बातें दिल में दर्द देने लगी, क्योंकि अभी तक तो वो सिर्फ अपना ही अपमान सहन कर रहा था और अब पत्नी के भी अपमान का घूंट पीना पड़ रहा था। देखो ना, मैं तुमसे कहती थी कि विनय की पत्नी भी हमारे घर बिल्कुल नौकरानी बनकर ही रहेगी और वही हो रहा है। मैं तो बिल्कुल ठाट से रहती हूँ, ना किसी बात की जिम्मेदारी, ना कोई टेंशन। तुम बेकार में ही डर रहे थे। अब तो मैं जिंदगी भर सेठानी बनके रहूंगी और तुम सेठ बनकर, और ये दोनों पति पत्नी हम लोगों के नौकर नौकरानी बनकर। सोनिया ने बड़ी बेशर्मी के साथ सुधाकर से कहा। स्वार्थ के कारण वो ये भी भूल गई कि विनय उसका छोटा भाई है और सुमन उसकी छोटी भाभी सोनिका। बिल्कुल सही सोच रही हो तुम। वैसे तो बनिया मैं हूँ, लेकिन तुम तो हमसे ज्यादा होशियार निकली। सुधाकर ने भी बेशर्मी की हंसी हंसते हुए बोला। इत्तेफाक से उस समय विनय किसी काम के लेन देन के हिसाब के लिए सुधाकर के कागज पर हस्ताक्षर करवाने के लिए आया था और उसने जैसे ही सोनिका के मुंह से अपना और सुमन दोनों का नाम सुना तो वहीं दरवाजे पे ठिठक गया कि जरूर ये लोग हम दोनों की प्रशंसा कर रहे होंगे कि हम लोग कितनी अच्छी तरह इन लोगों का साथ निभा रहे हैं, लेकिन ये क्या, ये लोग तो हम दोनों को नौकर नौकरानी बनाने पर तुले हुए हैं। हे भगवान, मेरी बड़ी बहन होकर भी इतनी बड़ी जालसाजी हम लोगों के साथ कर रही है। और इससे आगे वो कुछ भी नहीं सुन सका, तुरंत उल्टे पांव वापस चला गया। इधर जैसे ही पर्दा सरसराया, सोनिका बाहर की ओर लपकी और उसने विनय को अपने कमरे में जाते हुए देख लिया और तभी उसने ये भी देखा कि विनय सुमन का हाथ पकड़कर उसके कमरे की ओर आ रहा था और जैसे ही उसको सोनिया दिखाई पड़ी वैसे ही बोला।
दीदी, मैं तो अज्ञानतावश आपका नौकर बन ही चुका था, लेकिन अब मेरी पत्नी आपके घर की नौकरानी बिल्कुल भी नहीं बनेगी। आज और अभी हम दोनों इस घर को हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर जा रहे हैं, क्योंकि अब हम दोनों को आप दोनों का कोई भी एहसान नहीं चाहिए। मैं नहीं चाहता कि कल को हमारे बच्चे हो और वो भी इस घर में तिरस्कृत भरी जिंदगी सहे। वैसे तो शायद मैं कुछ भी नहीं सोचना चाहता था, लेकिन आज आपकी हर बात को याद करके मुझको महसूस हो रहा है कि आपने हमेशा हमारे साथ नौकरों जैसे व्यवहार किया। दीदी, बड़ी बहन तो माँ के समान होती है, फिर आपने कैसे अपने छोटे भाई के साथ अनर्थ किया? आप स्वार्थ में इतना गिर गई कि अपने भाई भाभी को ही नौकर नौकरानी बनाने की सोच डाला। अरे धिक्कार है आपकी सोच पर दीदी। अब हम लोग एक पल भी इस घर में नहीं रहेंगे। हमारा घर तो हमारे पास ही है और हम दोनों मिलकर इतनी मेहनत करेंगे कि जिससे हम लोग पूरी तरह से स्वाभिमान की जिंदगी व्यतीत कर सके। ये सब कहते कहते जैसे विनय का शरीर थरथराने लगा। और उधर तब तक सुधाकर भी विनय की आवाज सुनकर बाहर निकल आया था। तुम होश में तो हो न विनय? एक तो हम लोगों ने तुम्हारे ऊपर एहसान किया और तुम बदले में हम लोगों को आंखें दिखा रहे हो। सुधाकर रिश्तों की मर्यादा भूलकर चिल्लाते हुए बोला, जीजा जी, ये तो आप भी खुद अच्छी तरह से जानते हैं कि आप लोगों ने एहसान किया था या एहसान फरामोशी की, लेकिन अब मेरी आंखों के आगे पड़ा पर्दा हमेशा हमेशा के लिए हट गया है। विनय रोते हुए बोला, अरे विनय, तुम शायद गलत समझ रहे हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। तुम लोग आराम से इस घर में रहो, तुम लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगी। सोनिका शब्दों में मिठास घोलते हुए बोली, क्योंकि अब तो बाजी पलट गई, एक साथ घर और दुकान को संभालने वाले जा रहे थे। नहीं दीदी, अब मैं सब कुछ समझ गया हूँ। मेरी आंखों पर पड़ा पर्दा हमेशा के लिए हट गया है। आपको अपनी बहन कहते हुए भी लाज आ रही है। और विनय सुमन का हाथ पकड़कर घर के बाहर निकल गया। सोनिका और सुधाकर उन दोनों को जाते हुए चुपचाप देख रहे थे, क्योंकि अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुभ गई खेत। तो दोस्तों, आशा करती हूँ ये कहानी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। और इस कहानी पे आप लोगों की क्या राय है नीचे comment करके ज़रूर बताइएगा।